हेलो एवरीवन, हरियाणा शिक्षा बोर्ड भिवानी की तरफ से जो कोविड 19 ऑनलाइन प्रतियोगिता आयोजित होगी तो वो दो चरणों के अंदर होगी। इसके अंदर जो पहला चरण होगा उसके आप ऑब्जेक्टिव रहेगा और दूसरा चरण रहेगा वो सब्जेक्टिव रहेगा। और कोविड 19 के जो प्रतियोगिता है उसके लिए आपको अप्लाई कैसे करना है वो अगर नहीं पता है तो वो भी आपका पूरी वीडियो के अंदर बताएंगे डिटेल के अंदर। और साथ में जो आप लैपटॉप जीतोगे तो लैपटॉप जीतने के लिए आपको क्या करना है उसके बारे में पूरी प्रोसेस बताएंगे। ठीक है, तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। अगर आपको रेगुलर अपडेट्स पानी है हर तरह से तो उसके लिए आप क्या करना है, जल्दी से चैनल को सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को प्रेस कर लें ताकि आपको टाइम रहते, समय रहते हर चीज़ की खबर मिल सके और सटीक खबर मिले। चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले तो देखो यहाँ पे हरियाणा शिक्षा बोर्ड की जो ऑनलाइन प्रतियोगिता है उसके अंदर विद्यार्थियों के अंदर लैपटॉप जीतने का मौका है। ठीक है, अब इसमें क्या होगा, कोरोना से जुड़े आपसे 100 क्वेश्चन पूछे जाएंगे जिसमें से 6 जून को ऑनलाइन प्रतियोगिता होगी। उसके लिए आपको करना क्या है, यहाँ पे बताया गया है भाई कोरोना में कोरोना के चलते जो लॉकडाउन चल रहा है जिसके कारण सभी स्कूल बंद है, सरकार ऑनलाइन पढ़ाई के जरिए बच्चों को किसी ना किसी तरीके से कोशिश कर रही है कि वो पढ़ाई से जुड़े रहें। तो उसी के लिए उन्होंने क्या किया है, कोविड 19 प्रतियोगिता का आयोजन किया है जिससे स्टूडेंट्स पढ़ाई के साथ रेगुलर टच में रहें। और जो बच्चा इस कोविड 19 प्रतियोगिता के अंदर भाग लेना चाहता था उसने अप्लाई कर रखा है, तो नहीं कर रखा है तो उसके लिए आप अभी अप्लाई कर सकते हैं। साथ में क्विज के लिए क्विज के लिए अप्लाई करना कैसे है, उसके लिए आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपने जब किया होगा तो रजिस्ट्रेशन नंबर होगा आपके पास, एक यूज़र नेम होना चाहिए आपके पास और पासवर्ड 1234 है ही। और इसके लिए आपको ये पता होना चाहिए कि आपका ग्रुप कौन सा है। तो यानी कि क्विज के लिए आपको 3 ग्रुप के अंदर रखा गया है। एक तो है आपका 11वीं से 12वीं, छठी से 12वीं तक के बच्चे शामिल होंगे। टोटल प्रतियोगिता के अंदर 3 ग्रुप हैं आपके ए बी सी। पहला ग्रुप 6 से 8 है, दूसरा ग्रुप 10 से 12 है और तीसरा ग्रुप यानी कि सी ग्रुप जो होगा वो 11 से 12 रहेगा। ठीक है, इसके अंदर आपके टोटल 100 क्वेश्चन होंगे और प्रत्येक क्वेश्चन का एक अंक होगा। कोई भी गलत जवाब पर आपका प्रश्न नहीं का कोई भी अंक नहीं काटा जाएगा। ठीक है, जो पहली प्रतियोगिता होगी उसके अंदर सभी प्रतियोगिता सभी प्रतिभागी जो भी हैं उनको ई प्रमाण पत्र दिया जाएगा, यानी कि ऑनलाइन प्रमाण पत्र होगा, वो इलेक्ट्रॉनिक प्रमाण पत्र होगा। ठीक है, और दूसरे चरण के अंदर जो भी बच्चा पास करके जाएगा परीक्षा को उसको क्या मिलेगा, जो बच्चा दूसरे चरण की प्रतियोगिता के अंदर पास होके स्टार्टिंग के फर्स्ट प्रथम स्थान पर आएगा जो दूसरे चरण के अंदर, तो उस स्टूडेंट्स को क्या दिया जाएगा, लैपटॉप दिया जाएगा। ठीक है, अपने अपने ग्रुप के अंदर जो भी स्टूडेंट्स क्या होगा फर्स्ट नंबर पे आएगा उसको क्या मिलेगा, लैपटॉप मिलेगा। ठीक है, और जो ये निबंधात्मक निबंधात्मक परीक्षा होगी यानी कि आपकी जो सब्जेक्टिव परीक्षा होगी आपकी, इसके अंदर आपसे 5 प्रश्न पूछे जाएंगे। ठीक है, तो 5 प्रश्नों का जवाब देना है आपको। उसके बाद है क्विज के लिए विद्यार्थी अप्लाई कैसे करें, अब ये बताएंगे आपको। भाई इसमें हिस्सा लेने के लिए विद्यार्थी को बोर्ड की वेबसाइट के ऊपर जाना पड़ेगा। चलो हम आपको प्रैक्टिकल बताएंगे साथ के साथ में।
फिर आपको बता देते हैं वहाँ पे न्यूज़ सेक्शन में जाना है। न्यूज़ सेक्शन में देखना आप गो फॉर मॉक टेस्ट के लिए ऑप्शन मिलेगा आपको, और वहाँ पे आपको क्या करना है, क्लिक करना है कोविड नाइन्टीन पे, ठीक है। तो कोविड नाइन्टीन के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे तो एक नया विंडो ओपन हो जाएगा और वहाँ पे अपनी क्लास के अनुसार क्या करना है, आपको अपनी श्रेणी को चुनकर डिटेल भर देनी है। अब मैं आपको प्रैक्टिकल करके बताऊंगा कि कैसे आपको क्या करना है। तो आप यहाँ गूगल में आ जाएंगे और गूगल के अंदर आपको क्या टाइप करना है, यहाँ पे टाइप करना है HBSE, सिर्फ इतना टाइप करना है और सर्च कर देना है। तो जैसे ही आप सर्च करोगे तो सबसे ऊपर जो साइट आई है, यानी कि जो सबसे ऊपर आपको दिखाई दे रही है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो जैसे ही आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे तो आपके पास दो चीज़ें आ जाएंगी। यहाँ पे एंटर वेबसाइट है, आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे। तो एंटर वेबसाइट के ऊपर जैसे ही आप क्लिक करेंगे तो आपकी जो ऑफिशियल वेबसाइट है वो ओपन हो जाएगी। तो इस तरह से आपकी ऑफिशियल वेबसाइट ओपन हो गई है। इसके अंदर आपको क्या करना है, नीचे चलना है, स्क्रॉल डाउन करते जाना है और नीचे आना है। जैसे ही आप नीचे आओगे, आपने यहाँ पे, आप यहाँ पे देखोगे नीचे आने के बाद न्यूज़ सेक्शन में मैंने बताया था आपको न्यूज़ सेक्शन में जाना है, और न्यूज़ सेक्शन के बाद मैंने बताया था वहाँ पे आपको एक कॉलम मिलेगा go for mock test of quiz on COVID nineteen. यहाँ पे इसके ऊपर आप जैसे ही क्लिक करोगे तो जैसे ही क्लिक करोगे नई विंडो खुल जाएगी। नई विंडो के अंदर आपको ये अलग से दिखाई देगा, ठीक है। अब देखो यहाँ पे आपको ये ग्रुप बने दिखाई दे रहे हैं, group A, group B, group C, ठीक है। तो आप मोबाइल के अंदर देखोगे तो यहाँ पे इसको डेस्कटॉप मोड पे भी कर सकते हो आप। ये तीन बटन है जो यहाँ पे, इस तीन बटन से आपके राइट कॉर्नर में तीन बटन होते हैं, तो यहाँ से आप डेस्कटॉप साइट ले आओगे ताकि आपको जो कंप्यूटर के अंदर दिखाई दे ऐसी ही स्क्रीन दिखाई देगी। अब आपको कंप्यूटर में कुछ इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है। अब आपका ग्रुप कौन सा है, सबसे पहले आपको अपना ग्रुप देखना है, ग्रुप ए बी सी, ठीक है। तो जो भी ग्रुप है आप उसी ग्रुप के ऊपर क्लिक करोगे। मान के चलो हमारा ग्रुप ए है तो ए ग्रुप के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। तो ए ग्रुप के ऊपर जैसे ही क्लिक करोगे तो आपके पास ये नई विंडो खुल जाएगी, और नई विंडो को फिर हम कैसे खोलेंगे, डेस्कटॉप साइट में खुली हुई है। तो देखो अब जो ये नई विंडो है इसके अंदर आपको सबसे पहले यहाँ पे डालना है यूज़र आईडी, जो भी आपकी यूज़र आईडी है, ठीक है। पासवर्ड एक दो तीन चार रहेगा और ये कैप्चा कोड है ये वाला डालना है यहाँ पे। फिर आपको लॉगिन पे क्लिक करना है। अब मेरे पास कोई यूज़र आईडी है नहीं किसी की भी, तो अभी मैं आपको दिखा नहीं सकता डाल के। फिर जैसे ही आप ये कंप्लीट कर दोगे फिर उसको अंदर आपको क्या करनी है, अपनी डिटेल फिल करनी है। जैसे ही आप डिटेल फिल कर दोगे तो उसके बाद अपना आपका जो है रजिस्ट्रेशन वगैरह था तो उसके लिए रजिस्ट्रेशन के अकॉर्डिंग ही आपकी डिटेल फिल होने के बाद फिर आप अपना ONLINE MOCK TEST है वो आप छः तारीख को दे सकते हो। क्लियर है। इसके अंदर देखो इंस्ट्रक्शन क्या है, मैं थोड़ी सी इंस्ट्रक्शन बता देता हूँ आपको, इंस्ट्रक्शन क्या क्या रहेंगी। तो इंस्ट्रक्शन इसकी देखो यहाँ पे दी गई है। जैसे ही आप लॉगिन करोगे तो लॉगिन करने से पहले आपको बैक आना पड़ेगा यहाँ पे, ठीक है। तो जैसे ही आप बैक आओगे तो यहाँ पे आप देख सकते हैं, इस पेज के ऊपर आओगे तो आप इसको स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पे आपके लिए कुछ इंस्ट्रक्शन है। इंस्ट्रक्शन को मैं बता देता हूँ भाई। इसके अंदर ऐसे तो हमने हिंदी में पढ़ लिया, फिर भी बता देता हूँ थोड़ा सा। इसके अंदर साठ क्वेश्चन होंगे और इसके अंदर क्या होगा, जैसे आपका ऑनलाइन आपका एग्जाम आपका स्टार्ट हो जाएगा तो टाइम आपके साथ के साथ में चलता रहेगा, उसके अंदर वहाँ पर टाइम शो होगा, ठीक है।
जो भी क्वेश्चन आप सेलेक्ट करोगे वो ब्लू मार्क का होगा और जिस क्वेश्चन को ब्लू मार्क होने के बाद आप क्वेश्चन को आंसर दे देते हो और उसको सेव कर देते हो तो वो ग्रीन मार्क का हो जाएगा। तो आपको करना क्या है, कोई भी क्वेश्चन सेलेक्ट करना है, उसका आंसर देने के बाद उसको सेव एंड नेक्स्ट पे क्लिक करते जाना है और उस तरह उसके बाद फिर आपको नेक्स्ट क्वेश्चन के ऊपर जाना है सीक्वेंस में, ठीक है। तो इस तरह से आप चलते रहोगे। क्लियर है। इसके अंदर आपको डायरेक्टली या फिर आप डायरेक्टली कोई क्वेश्चन रह भी जाता है आपका, तो जैसे आपने क्वेश्चन सेलेक्ट करके छोड़ दिया तो ब्लू निशान जिस जिसके ऊपर होगा तो उसके ऊपर आप उसके ऊपर आप डायरेक्ट क्लिक करके फिर उसको आप सेव एंड नेक्स्ट कर सकते हो, तो आपका ग्रीन मार्क आ जाएगा। क्लियर है। तो इस तरह से आप ये चीज़ें कर सकते हो। उसके बाद क्या है, popup message would be display screen if session is idle for three minute. अगर आपके तीन मिनट तक आप स्क्रीन पर कोई भी काम नहीं करोगे तो आपके उसके के ऊपर क्या जाएगा, एक पॉपअप मैसेज आ जाएगा। तो कैंडिडेट को क्लिक ओके बटन पे करना है ताकि आपका सेशन लाइव करता रहे, ठीक है। तो आपको लगातार चल थोड़ा बहुत उसके ऊपर काम करना है। उसके बाद candidate can relog in in case of session and if time permits, यानी कि अगर आपका टाइम से पहले अगर कोई भी टेस्ट है जो आपका वो कैंसिल हो जाता है तो आप उसको दोबारा से री लॉग इन कर सकते हो। तो इसके अंदर आपको कोई भी घबराने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। क्लियर है, बिल्कुल ठंडे दिमाग से टेस्ट देना आपको। तो टेस्ट के लिए ऑल द बेस्ट सभी स्टूडेंट्स को। अगर चैनल के ऊपर नए हैं तो जल्दी से पूरी जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है तो चैनल को वीडियो को लाइक करना और चैनल के ऊपर नए हैं तो सब्सक्राइब करना ना भूलें और वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर लेना ताकि जो भी स्टूडेंट्स अभी तक इसके बारे में नहीं जानते हैं तो उसको अच्छे से पता लग जाए। Thank you, have a good day.